फ्रेंड्स, स्वागत है आपका फिर से मेरे टिप्स चैनल चैनल पर। मैं आज आपको बताऊंगा कि किस प्रकार से ये जो आजकल mobile की इनबिल्ट बैटरीज होती हैं, ये इनबिल्ट बैटरीज इस तरह की आती हैं, इनको हम किस प्रकार से बूस्टअप कर सकें, charge कर सकते हैं, वो भी मतलब बिना इनको किसी भी टूल्स के माध्यम से। इस तरह की इनबिल्ट बैटरीज आती हैं, ठीक है। अब हमको करना क्या होता है, जैसे मान लो ये बैटरी है, नॉर्मली हम फ़ोन रिपेयरिंग कर रहे हैं तो ये इस तरीके का एक यूनिवर्सल टूल आता है, आप इसको देख सकते हो। ये टूल है जो ये एक्टिवेशन टूल है, इसमें क्या है, पोर्ट्स दिए हुए होते हैं बैटरी के, कि इस तरह के कनेक्टर्स होते हैं, उन कनेक्टर्स में ये आईफोन्स के लिए दिए हैं, ये अपने एंड्रॉइड्स के लिए दिए हैं। इसके अलावा इससे एक बड़ा टूल भी आता है जिसमें एंड्रॉइड के और भी काफ़ी पोर्ट्स होते हैं। तो अब हमको करना क्या है, सिंपली जैसे मान लो कि हमें इसे charge करना है, तो इसके मैं आपको तीन चार ऐसे मेथड्स बताऊंगा जिससे कि आप अपनी बैटरी को बूस्टअप कर सकते हो। जैसे अब इसका ये कनेक्टर है तो इसको सिंपली इस पर सेट कर देना है इस तरीके से, और करना क्या है, फिर हमको सिंपली ये डाटा केबल लेनी है अपने एडेप्टर की, और डाटा केबल को लेकर हमको इस इस जगह पर इसको लगा देना है इस तरीके से, और हमें ऑन कर देना है, तो ये charge होने लग जाएगी। आप देख सकते हो इसकी रेड लाइट जल गई। अगर इसमें थोड़ा सा बैटरी में थोड़ा सा वोल्टेज होगा तो ये रेड बत्ती पहले ही चल जाएगी इसके लगते ही। तो ये बिल्कुल charge नहीं है तो इसलिए ये नहीं हो पाया। अब सेकंड स्टेप में दोस्तों हम क्या करना है, अगर मान लो कि हमारे पास ये ऑप्शन नहीं है, हमारे पास एक्टिवेशन टूल नहीं है, क्योंकि कुछ टेक्नीशियंस ऐसे होते हैं कि मेरे पास जितने टेक्नीशियंस मेरे चैनल पर आते हैं वो सभी क्या करते हैं कि नए होते हैं और वो सबको मतलब क्या एक तरीके का जुगाड़ चाहिए। तो जुगाड़ के लिए अब मैं आपको बताने वाला हूँ टिप्सेस। तो वीडियो कंप्लीट देखना, पूरी देखना, और वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना, और कमेंट जरूर क्या करो जिससे मैं आपको वीडियो बनाऊँ आपके अनुसार जो आपको चाहिए। अब देखिए, जैसे मान लो ये इसके कनेक्टर है, तो इसको हमको क्या 20 वोल्ट डीसी पे सेट करना है, ठीक है। हम इस बैटरी को ले लेते हैं क्योंकि इसमें बिल्कुल भी वोल्टेज नहीं है, ये इस बैटरी को ले लेते हैं। हालांकि वैसे इसमें आप देख सकते हो इस बैटरी में आ, बैटरी प्लस और बैटरी माइनस लिख रहा है, आपको दिखेगा नहीं, और तो ये साइड साइड में लिख रहा है positive P minus P plus, इस तरह से लिखा होता है। और अगर फिर भी आप नहीं पता कर पाते हो तो आपको करना क्या है, सिंपली ऐसे पता करना है। आप देख सकते हो वोल्टेज अगर आपकी 3.83 आ रही है तो ये इसका प्लस पॉजिटिव है। अगर आप इसको बैक साइड से रिवर्स लगा देते हो इस टाइप से तो ये माइनस में दिखाने लग जाएगा। तो इसका मतलब ये है कि ये इसका पॉजिटिव साइड नहीं है, तो ये बिल्कुल माइनस नहीं दिखाना चाहिए, तो वो इसका पॉजिटिव साइड होता है इस तरीके से। फिर हमको करना क्या है, ये हमने वोल्टेज इसकी चेक कर ली। अब वोल्टेज चेक करने के बाद में हमको सिंपली इस तरीके का एक बांकू मशीन आती है, आप देख सकते हो। ये बांकू मशीन मैं आपको दिखाता हूँ थोड़ा सा। ये इस तरीके से आपको मेरी मशीन में दिख रहा होगा, आपको ये दिख रहा है। मैंने थोड़ा सा कैमरा को उठा के ये बाकू मशीन आपको दिख रही है। तो इसमें दो टिप्स आते हैं, एक प्लस एक माइनस, ठीक है। अब मैं इसको सिंपली वहीं पर रख देता हूँ। अब ये प्लस और माइनस, तो इससे क्या है, हमें जम्पर करके इसको लगा देना है। तो प्लस को प्लस की जगह पर लगा देना है और माइनस को माइनस की। तो एक बात का विशेष ध्यान रखें कि जब हम इसको पेस्ट करें तो मतलब सोल्डरिंग करें तो सोल्डरिंग बहुत ही आराम से करें। इसके बाद मैं आपको नेक्स्ट ट्रिक्स बताने वाला हूँ जिससे कि आप इसे बूस्ट अप कर सकते हैं। तो इसको जैसे शोल्डर करना है हमको, सिंपली हम एग्जांपल ले लेते हैं। तो हम इसमें क्या है, अपने को थोड़ा सा आयरन लगा लेना है, इस टाइप से शोल्डर लगा लेना है पहले हल्का सा। और शोल्डर पेस्ट लगाने के बाद में हमको अपना ये आयरन लेना है। आप आयरन कोई सा भी ले सकते हो। और पहले हमें क्या करना है, इस साइड में पॉजिटिव सिरे को पॉजिटिव में जोड़ देना है। बहुत ही आराम से जोड़ना, बिल्कुल भी जल्दबाजी मत करना। और ये आपस में भिड़ने भी नहीं चाहिए, इस बात का आप ध्यान रखना। मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ कि आपको इसकी आपको प्रैक्टिस होनी चाहिए। प्रैक्टिस अगर आपको होगी तो बहुत ही ईजीली आप वर्क कर पाओगे, ठीक है, कोई दिक्कत आपको नहीं आएगी। इस तरीके से आप इसको जोड़ सकते हो। अब दूसरी बात आती है कि मान लो बाय the way आपके पास ये बूस्टर भी नहीं है, ठीक है, अब हम इसको अलग हटा देते हैं, ये अपने पास बूस्टर भी नहीं है। अब हमें इसे charge करना है तो हम कैसे करें? तो नॉर्मली आपके पास चार्जर तो घर पे होगा, तो हमें उसे क्या करना है, हमें इस साइड से उसकी डाटा केबल को काट लेना है इस साइड से। और इसमें जो रेड और वाइट की जो नेगेटिव और पॉजिटिव की इसमें चार वो होती है वायर, इसमें से पॉजिटिव की रेड होती है और बाकी ब्लैक होती है या वाइट होगी, तो वो अपने को ले लेना है और उन दोनों को पॉजिटिव को पॉजिटिव और माइनस को माइनस में लगाना है, तो इसको हम बूस्टअप कर सकते हैं। तो ये सभी मेथड्स क्या है, इनको बूस्टअप, बैटरी को बूस्टअप करने के लिए हैं जो भी टेक्नीशियंस हैं आजकल। और दूसरी बात, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो इसको लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना और वीडियो पर कमेंट जरूर किया करो। और thank you दोस्तों।